Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज की वीडियो में मैं आपके साथ homemade neem aloe vera oil की वीडियो शेयर करूंगी। तो फ्रेंड्स, आप ये देख सकते हैं, ये ऑयल मैंने घर पर ही बनाया है। नीम एंड एलोवेरा से स्पेशली ये ऑयल बनाया गया है, जो कि हमारे बालों की जितनी भी प्रॉब्लम्स है उन्हें ख़त्म करेगा, जड़ से उन्हें ख़त्म करेगा, सफ़ेद बालों की प्रॉब्लम को ख़त्म करेगा, dry hair, rough hair, dandruff की प्रॉब्लम, यहाँ तक कि आपके बालों की जितनी भी प्रॉब्लम है, स्किन इन्फेक्शन तक सबको ये ख़त्म करेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको इसे बनाना सिखाऊंगी कि आप इसे घर पर कैसे बना सकते हैं। इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, बहुत ही आसान आसानी से आप इसे घर पर बना सकते हैं और इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's get started. तो फ्रेंड्स, इस ऑयल को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर फ्रेश नीम का यूज़ किया है, एलोवेरा जेल का यूज़ किया है। ये देखिए, फ्रेश मैंने एलोवेरा ली है, coconut oil and castor oil लिया है। तो सबसे पहले मैंने ये नीम की पत्तियाँ, जिसे मैंने अच्छी तरह से वॉश कर लिया है, और इनकी पत्तियों को सिर्फ मैं उतार रही हूँ और इसे मैंने इस जार में डाला है। इसे अच्छी तरह से ग्राइंड करना है। सभी पत्तियों को मैंने अच्छी तरह से निकाल लेना है। इन पत्तियों को मैंने पहले ही अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। नीम हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। नीम से बना हुआ तेल आपके बालों को इतना ज़्यादा लंबा कर देगा कि आप हैरान हो जाएंगे इसके फ़ायदे देखकर। तो देखिए, सभी पत्तियों को मैंने अच्छी तरह से तोड़ लिया है और एलोवेरा को कुछ इस तरह से मैंने काट लेना है। एलोवेरा भी हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी होती है। इसके फ़ायदे हमारे बाल, हमारी स्किन पर बहुत ही ज़्यादा अच्छे होते हैं। तो कुछ इस तरह से आपको एलोवेरा को अच्छी तरह से काट लेना है। इसे भी पहले मैंने वॉश कर लिया था। तो नीम को मैंने ये देखिए कुछ इस तरह से पीस लिया है। अब मैंने कढ़ाई रख दी है। सबसे पहले इसमें मैंने कोकोनट ऑयल डालना है। जो मैं ये तेल बना रही हूँ, इसे आप कम से कम पंद्रह दिनों के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं। अब मैंने इसमें कैस्टर ऑयल डाला है। आधी बॉटल मैंने कैस्टर ऑयल की डाली है। ये दोनों ऑयल आप मार्केट से ले सकते हैं। तो पिसी हुई नीम को मैंने ऑयल में डाल दिया है और गैस को बिल्कुल मैंने सिम रखा है, बिल्कुल स्लो रखा है। गैस को आपको तेज़ नहीं करना है। सिम गैस में ही हमें इस तेल को बनाना है। तो देखिए, तेल में कुछ इस तरह से बॉयल आएगा। अब इसमें मैंने एलोवेरा को डाल दिया है।
दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से पकने देना है। जब तक कि आपका तेल बिल्कुल हरे रंग का ना हो जाए, इसे अच्छी तरह से पकने देना है। नीम को हमने पीस कर डाला है तो नीम का बहुत ही अच्छा कलर ऑयल में आ जाएगा। आठ से दस मिनट के लिए आपको कम गैस में इसे अच्छी तरह से पकाना है। तो आप देख सकते हैं कि तेल का रंग बिल्कुल हरे रंग का हो गया है। एलोवेरा का जितना भी असर है वो सारा तेल में चला जाएगा और नीम के जितने भी फ़ायदे हैं वो सारे तेल में आ जाएँगे। आठ से दस मिनट के लिए अच्छी तरह से कम गैस में इसे पकाएँ। तो देखिए छः से सात मिनट हो गए हैं और नीम का कलर आप देख सकते हैं कि बिल्कुल चेंज हो चुका है। आठ मिनट के बाद आपको गैस को बंद कर देना है और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। नीम हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। नीम में बहुत सी antibacterial and anti fungal properties होती हैं। एलोवेरा हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इसके रेगुलर यूज़ से आपके बालों की जितनी भी समस्याएँ हैं वो सारी ख़त्म हो जाएँगी। तो आप देख सकते हैं कि तेल बिल्कुल ठंडा हो चुका है। अब हमें इसे अच्छी तरह से छान लेना है। ये देखिए, अच्छी तरह से ऑयल को छान लेना है ताकि जितनी भी नीम की पत्तियाँ हैं या एलोवेरा है वो सारी निकल जाएँ। तो आप देख सकते हैं कि तेल का रंग कितना सुंदर आया है। तो कुछ इस तरह से आपको अच्छी तरह से इसे छान लेना है। अब मैं एक चम्मच से इसे अच्छी तरह से प्रेस कर रही हूँ ताकि इसमें जितना भी ऑयल है वो सारा निकल जाए। बहुत ही फ़ायदेमंद तेल है, इससे आपके बाल लंबे होंगे। अगर आपके बाल टूट रहे हैं या फिर आपको गंजेपन की समस्या है तब भी आप इस तेल का यूज़ कर सकते हैं। हफ्ते में दो बार आपको इस तेल का यूज़ करना है। सफ़ेद बालों की प्रॉब्लम या फिर डैंड्रफ की प्रॉब्लम या फिर आपके पतले हेयर हैं तो आप इस तेल का ज़रूर यूज़ कीजिए। तो अब कुछ इस तरह की मैंने ये खाली बॉटल का यूज़ किया है जिसमें मुझे इस तेल को डाल लेना है। आपके पास भी कोई भी खाली बॉटल है तेल की या कोई भी खाली बॉटल, उसे अच्छी तरह से धो लें और इस तेल को आप स्टोर करके रख सकते हैं। हफ्ते में दो बार आप इसका यूज़ कीजिए, आपको अपने बाल इतने ज़्यादा लंबे लगेंगे, आपके बाल लॉन्ग स्ट्रॉन्ग हेल्दी बनेंगे। तो आप देख सकते हैं कि सारे तेल को मैंने एक इस बॉटल में डाल लिया और इसे अच्छी तरह से बंद कर लिया है। अपनी नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके साथ इसी तेल से हैवी हेयर ऑयलिंग की वीडियो शेयर करूँगी।
तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिए। मिलूंगी मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ। तो आप देख सकते हैं कि तेल का रंग कितना ज़्यादा सुंदर है। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करना।